आप सबका स्वागत है टेक्नोलॉजी के एक और नए और इम्पॉर्टेंट अपडेट में। Credit card कैसे मिलेगा, लाइक this like this, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो दो multiple credit card multiple benefit, लेकिन जो गलती मैंने की है वो आप ना करें, इसलिए ये मेनली वीडियो बनाई गई है। और सबसे पहले चलते हैं अनबॉक्सिंग पे। और Credit card की अनबॉक्सिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि एक नया रिलीफ देखने के लिए मिलता है। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक्सिस बैंक के Credit card की, जो कि बहुत दिनों से वेट चल रहा था। ये हमने बस सीलिंग खोली है इसकी पन्नी की, तो ये कुछ आपको बैक साइड से देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आप खोलेंगे तो ये जो ब्लर पोर्शन है, यहाँ पे नाम लिखा होता है, एड्रेस लिखा होता है, मोबाइल नंबर लिखा होता है और जिस ब्रांच से आया है वो लिखा होता है। तो यहाँ पे अमृत, आज़ादी का अमृत महोत्सव बना रहे हैं एक्सिस बैंक का Credit card. जो हम बात करें इसे पीछे से इस तरीके से खोला जाएगा तो मतलब बहुत कुछ यूनिकनेस आते हैं एक्सिस बैंक के प्रोडक्ट, जो कि अच्छे लगते हैं। Credit card का एक अलग ही लुक होता है। यहाँ पे Credit card किस उसका आएगा, कंपनी का एक वो भी है, क्या हमें रुपीस का मिलेगा या हमें वीज़ा का मिलेगा, ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन है। जो भी ब्लर पोर्शन हो तो उसमें कोई प्राइवेट information होगी। ये फ्रंट में जो है कुछ आपको इस तरीके का प्रॉपर देखने के लिए मिलता है विदाउट ब्लर। और यहाँ पे ये कंपनी अब मतलब जो बैंक है वो अपना कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी देती है। और ये यहाँ पे ये जो ब्लर पोर्शन है, यहाँ पे Credit card का नंबर है, नाम आप लेकिन देख सकते हैं। यहाँ पे ये कुछ दे रखा है कि किस तरीके से आपको एक्टिवेट करना है, ये एक अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे आप सेफ्टी पर्पज़ से ये चीज़ दे रखी है। और यहाँ पे हम Credit card को हटाएं तो अभी Credit card को हटा लेते हैं। यहाँ पे क्या क्या मिल जाता है एक वो भी है, तो फ़िलहाल एड्रेस वाला पोर्शन छोड़ देते हैं। तो ये कुछ चीज़ें मिल जाती हैं जहाँ पे Credit card का नंबर एक्चुअली प्रॉपर लिखा हुआ है। यस, यही है Credit card का नंबर, बीच का ड्रॉप दे रखा है। और यहाँ पे ये कुछ बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं एक्सिस Credit card के, जो कि एक अच्छी चीज़ है एटलीस्ट। और यहाँ पे कुछ ब्लर आ गया था, वो धोखे से एड्रेस शो ऑफ हो गया था। तो ये पीछे भी कुछ इस तरीके की चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। और सबसे अच्छी बात लगी, हम शायद इसे यूपीआई के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। और ये कुछ चीज़ें इसमें मतलब फैसिलिटी है, ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन एक्टिवेट कार्डलेस, मतलब इसमें बात की जाए तो एनएफसी लगी हुई है। और enable international use, customer card limit और कार्ड ब्लॉक अनब्लॉक करवा सकते हैं, request to upgrade, replacement card, तो मतलब सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं। और कुछ मतलब एक वैसे जो आता है जनरली वो चीज़ देखने के लिए नहीं मिली। तो ये है कुछ हमने पोर्शन कुछ कुछ हाइड कर रखा है इसमें। ये पोर्शन आपको देखने के लिए मिलता है, वीज़ा का कार्ड है। लेकिन यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ क्या है एक्चुअली बताऊँ तो यहाँ पे इसे रुका लेता हूँ मैं। तो ये एज है, यहाँ पे ये कुछ अलग चीज़ है, इसके बेनिफिट ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं Credit card में।
और इसका बैक साइड आपको कुछ ये देखने के लिए मिलता है, जो कि कुछ ज़्यादा खास नहीं, बस ब्लैंक ही ब्लैंक पोर्शन है इसका प्रॉपर। लेकिन बात करें कार्ड की, जो कि अच्छा कार्ड है फाइनली। तो फाइनली वहाँ पे आपने अनबॉक्सिंग देखी। यहाँ पे बात करी जाए तो आपको मल्टीपल बेनिफिट एप्लीकेशन देखने के लिए मिलती है, जैसे कि गूगल पे की बात करें, फ्लिपकार्ट की बात करें, अमेजॉन की बात करें, पेटीएम की बात करें, फ्री रिचार्ज एप्लीकेशन पे आपको मल्टीपल Credit Card अप्लाई करने के लिए मिलते हैं। उसके बाद आप फेल हो रहे हैं और आपको वहाँ पे Credit Card नहीं मिल पा रहा है, तो क्या करना है? सबसे पहली बात, जैसे कि मैं बात करूँ, एक Credit Card मेरा है और एक Credit Card मेरे भाई का है। फाइनली अब मेरा भी आ चुका है, तो अब मैं अपना मेनली यूज़ करूँगा। लेकिन सबसे ज़्यादा मुश्किल क्या होती है, तब आप Credit Card यूज़ कर रहे होते हैं, आप अच्छा बिजनेस कर रहे हैं तो आपको बहुत जल्दी मिल जाता है, लेकिन यूट्यूब कोई बिजनेस नहीं होता पहली बात। तब आपको बिजनेस करना है तो आपको प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंटेशन लेनी होती है, तो वो चीज़ हमने नहीं ली थी, हमें बाद में मालूम चला। और इसी वजह से उस दौरान हमने पेटीएम फ्लिपकार्ट पे पे लेटर ले लिया, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव, आप हर कोई कोई भी चीज़ खरीदते हैं उसे ईएमआई में कन्वर्ट करते हैं, मल्टीपल आपको एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देना पड़ता है। साथ में यह है कि जो आपकी सीवी स्कोर है वो तो अच्छा जा रहा होता है, उठ रहा होता है, लेकिन जो आपका मतलब बात की जाए तो प्रॉफिट है वो बिल्कुल जीरो हो जाता है। दूसरी चीज़ ये है, तब आप क्रेडिट पे लेटर यूज़ कर लिया तो वो आपके पैन कार्ड पे एक्सेस हो जाता है कि हाँ इन्होंने इतना अमाउंट इधर से ले रखा है, तो और ज़्यादा प्रॉब्लम होती है आपको Credit Card मिलने में। तो कभी भी आप Credit Card लेना चाह रहे हैं तो पे लेटर बाद में लीजिए, क्योंकि वो तो आपके लिए हमेशा रखा हुआ है पैसा। लेकिन बात करी जाए तो पहले Credit Card के लिए अप्लाई कीजिए। आपके अभी दस हज़ार, बारह हज़ार या पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार के अराउंड है, तब बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी Credit Card लेने में। और आप मेट्रो सिटी, मतलब बात जहाँ पे मैक्सिमम दुकान Credit Card या बात की जाए तो शोरूम आ चुके हैं, तो आज की डेट में फ़िलहाल ऐसा कोई इशू नहीं है। ज़्यादातर बड़ी सिटियों में जहाँ पे बैंक डिलीवर कर देती हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि जहाँ शोरूम में इंसान कपड़े खरीदने जाता है या कहीं पे ज्वेलरी खरीदने जाता है या कुछ भी खरीदने जाता है, तो वहाँ पे Credit Card मशीन होती है। ऊपर से मैक्सिमम लोग जो है ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, तो Credit Card का यूज़ वहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है मल्टीपल तरीके से। ऊपर से आपकी सैलरी बहुत कम है तब दिक्कत है। अब दिक्कत क्या थी, क्योंकि हमारी अर्निंग भी उस टाइम कम थी और हमने एक हज़ार सब्सक्राइबर अपनी जॉब छोड़ दी थी। <laughs> फ़िलहाल वो कोरोना टाइम चल रहा था, 2021 मई की बात है ये। तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन थी, तो हमारे अराउंड एक हज़ार सब्सक्राइबर तो हमने छोड़ दी। फिर यूट्यूब पे ग्रो होने लगा, तो हमने कहा हाँ चलो सर्वाइव कर सकते हैं, थोड़ा सा कम मिल रहा है, लेकिन टाइम के साथ अच्छा मिलने लगा, सब कुछ हो गया, लेकिन Credit Card के लिए अप्लाई नहीं हो पा रहा था। तो परेशानी क्या थी कि जो मेरी ट्रांजेक्शन थी, जो मुझे लिमिट मिली हुई थी फ्लिपकार्ट पेटीएम पोस्टपेड से, वो बहुत ज़्यादा थी। तो वहाँ पे पहले उस लिमिट तक मैंने अपना अमाउंट पहुँचाया कि हाँ मंथली इतना तो कम से कम आना चाहिए। उसके बाद जो अपने एक्सपेंसिव थे वो इंक्रीज़ करे मल्टीपल तरीके से, और जो लिमिट थी मतलब बैंक ट्रांजेक्शन थी वो मेरी लिमिट से अब बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुकी थी। फिर फाइनली दोबारा से अप्लाई किया, जो हमने अप्लाई गूगल पे से अप्लाई किया, उसके बाद हमें फाइनल तौर पर एक Credit Card मिला। तो आप गूगल पे से भी अप्लाई कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट से भी, अमेजोन से भी, बट आपको ये सिलेक्ट जरूर करना है Credit Card खरीदने से पहले कि आप मेनली शॉपिंग ऑनलाइन करते हैं या ऑफलाइन करते हैं और किस एप्लीकेशन से करते हैं।
जैसे कि फ़्लिपकार्ट से करते हैं तो यहाँ पे बात करी जाए तो जो ऊपर वाला कार्ड देख रहे हो वो फ़्लिपकार्ट का है। इस पर आपको पाँच परसेंट मल्टीपल बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं और फ्लिपकार्ट पे आपको कुछ ये भी देखने के लिए मिलता है। आप यहाँ पे देखेंगे तो दो तरीके के फ्लिपकार्ट होते हैं, सुपर कॉइन बेस और कैशबैक बेस। बट आपको जो लेना है वो कैशबैक बेस लेना है, क्योंकि आप कहीं और भी यूज़ करते हैं तो आपको उसका कैशबैक बेनिफिट मिलेगा। और अमेज़ॉन का ले रहे हैं तो आईसीआईसी का लेना है, ये जो हमारे हैं एक्सिस बैंक के, क्योंकि वहाँ पे आपको उस तरीके के बेनिफिट मिलते हैं। और एसबीआई का मतलब मैं जो प्रेफर करूँगा आपको तीन ही Credit Card करूँगा, जैसे कि एक्सिस बैंक का हो गया, आईसीआईसीआई बैंक का हो गया और एसबीआई का हो गया, क्योंकि तब सेल आती है तो वहाँ पे आपको मल्टीपल बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं। बाकी यह है कि Credit Card आपको खुद सेलेक्ट करना है कि आपको मेनली कहाँ यूज़ करना है। हमें फर्स्ट Credit Card चाहिए था तो हमने फ़िलहाल कोई बेनिफिट नहीं लिया, लेकिन इस पर गूगल पे से मैं कुछ भी पे करता हूँ बाया Credit Card तो वहाँ पे मुझे पाँच परसेंट कैशबैक हंड्रेड परसेंट मिलता है, तो ये भी अच्छी चीज़ है। पेट्रोल भरवाता हूँ तो वहाँ पे दो दो परसेंट कैशबैक मिलता है। अब इसकी मंथली फ़ीस का नहीं मुझ मतलब ईयरली फ़ीस का भी नहीं मालूम है कितने रुपये पे करना है, लेकिन यह है कि जितना मैं टोटल पूरे महीने में खर्च करता हूँ तो उसका कुछ कैशबैक मिल जाता है। वो किस परसेंटेज के हिसाब से मिलता है डजेंट मैटर। जैसे कि मैंने दस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये खर्च किए, मतलब अराउंड मैं अभी तक जो टोटल मैक्सिमम अमाउंट पे पहुँचा हूँ वो मैंने साढ़े तीन हज़ार रुपये पे किए, तो वहाँ पे मुझे दो सौ बीस दो सौ तीस रुपये का कैशबैक मिल गया। तो उस कंडीशन में तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें तब आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो उस पर आपको जीएसटी पे करनी होती है, तो यही थोड़ा सा चार्जेस भी है। लेकिन ये चीज़ें आपका सीवी स्कोर अच्छा करती है और ये जो डायरेक्टली आपका एक्सपेंड होता है वो सीधे जो लिमिट है वो टू टाइम या थ्री टाइम्स इंक्रीज़ होती है। एक अच्छी चीज़ है, लेकिन यह है कि आपको कंटिन्यू बेस में यूज़ करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है Credit Card है जेब में बस अर्जेंट टाइम पे यूज़ करना, नॉर्मल टाइम पे भी यूज़ करते रहना चाहिए, क्योंकि सैलरी आएगी तो पेमेंट करने का ऑप्शन होता है। बस पैसा सर्कुलेट करना आपको अच्छा आना चाहिए, तभी आपके लिए Credit Card बेस है, नहीं तो आप कर्जे में बहुत ज़्यादा बन जाएंगे। ये वीडियो आपको अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।